Hello everyone, welcome back to my YouTube channel PKS REVISION। देखिए, एक अच्छी खासी वैकेंसी निकल कर आई है कोल इंडिया लिमिटेड के तरफ से Industrial ट्रेनिंग पोस्ट के लिए। Industrial ट्रेनिंग पोस्ट के लिए एक अच्छी खासी वैकेंसी है, जिसमें आईटीआई और डिप्लोमा जो भी किए हैं सभी लोग एलिजिबल हैं। ऑल इंडिया का लोग सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल। पोस्ट का अगर बात करें तो देखिए साढ़े चार सौ प्लस पोस्ट है इसमें। बाकी सारा कुछ जानकारी इसी वीडियो में आपको देंगे। इसमें कुछ नियम एंड शर्तें हैं, कौन से लोग इसमें एलिजिबल हैं, ये बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है इसमें टॉपिक कि कौन-कौन से लोग इसमें एलिजिबल है। तो आपको एडवर्टाइजमेंट दिखाते हैं और इसका जो मेन एडवर्टाइजमेंट का पीडीएफ है इसका मेन साइट से मिल जाएगा, नहीं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़े, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिलेगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन हो जाए, सारा डिटेल आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो आइए हम लोग इसका मेन एडवर्टाइजमेंट देखते हैं और क्या-क्या क्राइटेरिया है सारे कुछ को समझते हैं। उससे पहले जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको अपडेट्स मिलता रहे। हर रोज़ हमारे चैनल से एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड वीडियो अपलोड होते रहती है। तो आइए हम लोग डिटेल से देखते हैं। तो दोस्तों ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ये कोल इंडिया के तरफ से ही वैकेंसी है, लेकिन ये निकाला गया है NLC India लिमिटेड के तरफ से, नवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन के तरफ से ये वैकेंसी निकाला गया है। देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे लिखा गया है ये Navratna government of India enterprises, requirement cell, HR department, corporate office. देखिए कौन से पोस्ट के लिए कौन-कौन से लोग एलिजिबल है, यहाँ पे डिटेल से लिखा गया है। एक एक बात को हम लोग समझेंगे। और जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। देखिए फर्स्ट में देख लीजिए इसके name of the training scheme, मतलब कि industrial training specialise mining equipment, mining equipment के लिए तीन साल की इसमें ट्रेनिंग पहले ली जाएगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का अगर हम बात करें तो देखिए not less than full time diploma in engineering course of minimum three year duration, मतलब तीन साल का आपके पास डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और नंबर ऑफ वैकेंसी का अगर हम बात करें तो दो सौ अड़तीस पोस्ट इसमें खाली है, दो सौ अड़तीस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाला गया है। नेक्स्ट देखिए industrial training mines and mines supporting service, तीन साल का इसका ट्रेनिंग है। और इसमें देखिए आईटीआई मांग रहा है इसमें फीटर और टर्नर और इलेक्ट्रीशियन और welding, MMV, diesel mechanics, tractor machine, civil और फाउंड्री, केबल ज्वाइंटिंग ट्रेड और एनएससी सर्टिफिकेट, यानी इतना कुछ है आपके पास। ये सारे ट्रेड से अगर आप आईटीआई किए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल है। नंबर ऑफ पोस्ट दो सौ बासठ है इसमें। बाकी और भी जो इम्पोर्टेंट बात है देखिए यहाँ पे नोट में लिख दिया गया है कि all diploma degree in engineering should have been acquired through full time mode, मतलब आपका लेटरल एंट्री से नहीं होना चाहिए, डिस्टेंस से नहीं होना चाहिए, फुल टाइम मोड में आपका डिप्लोमा होना चाहिए। और minimum qualifying percentage of marks in educational qualification 50% marks आपका होना चाहिए। और एग्रीगेट में in case of U R O B C N E W S चालीस percent aggregate in case of S C S T. मतलब आप अगर जनरल में है तो पचास परसेंट होना चाहिए, बाकी और भी अदर कैटेगरी में आते हैं तो फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन का बात करें तो minimum qualifying percentage of marks of S C S T candidate is not applicable for considerable against undesirable post. अगर चालीस परसेंट से का, कम है आपका तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है। Candidate who have pass the notified qualification only are eligible. जो पास किए हैं वही एलिजिबल है, मतलब जनरल क्राइटेरिया जो होता है सेम वही लिखा गया है। बाकी एज लिमिट का अगर हम लोग बात करें तो देखिए अपर एज लिमिट सैंतीस साल है, ओबीसी के लिए चालीस साल और एससी एसटी का बयालीस साल, ये एज होना चाहिए। कितना पैसा आपको दिया जाएगा इस ट्रेनिंग के दौरान, तो देखिए यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। फर्स्ट नंबर में देखिए industrial training specialise mining equipment से जो करेगा, फर्स्ट ईयर में अठारह हज़ार दिया जाएगा, सेकेंड ईयर में बीस हज़ार और थर्ड ईयर में बाईस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए सेकंड में जो है Industrial ट्रेनिंग जो आईटीआई वाले लोग भरेंगे उसको फर्स्ट ईयर में चौदह हज़ार का महीना मिलेगा, उसके बाद सेकेंड ईयर में सोलह हज़ार और थर्ड ईयर में अठारह हज़ार। ये आपका ट्रेनिंग के पीरियड पर मंथ सैलरी जो दिया जाएगा वो है। प्लेसमेंट देख लीजिए, आपका प्लेसमेंट जो है आपका NLC India limited Neyveli training जो साइट है वहीं पर इसका किया जाएगा। बाकी कब से ये फॉर्म भराएगा, एस सी एस टी को रिजर्वेशन के तौर पे रखा जाएगा, जो भी भारत सरकार का नियम है उसके अधीन जो भी छूट मिलता है वो सारा कुछ आपको इस फॉर्म में दिया जाएगा। बाकी देखिए इसका जो डेट है फॉर्म फिलअप करने का, opening of line online registration of application देख लीजिए नौ छः दो हज़ार तेईस से ये फॉर्म फिलअप किया जाएगा। और क्लोजिंग डेट देख लीजिए आठ सात दो हज़ार तेईस, यानी आठ सात दो हज़ार तेईस तक ये फॉर्म फिल किया जाएगा। और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो कि मैं बता दूं कि ये वैकेंसी जो है वो तीन साल के लिए आपको Industrial ट्रेनिंग के तौर पर रखेगा और तीनों साल पर मंथ आपको इतना सैलरी दिया जाएगा। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा सारा कुछ कि क्या-क्या इसमें चाहिए और कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं। बाकी इसका डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट का अगर पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहाँ से जाके ज्वाइन होइए, वहाँ से आपको मिल जाएगा इसका डिटेल एडवर्टाइजमेंट। नहीं तो आप इसका मेन साइट से भी जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं और सारा डिटेल को देख सकते हैं। Thank you, bye bye, tata. दोस्त लोग को भी शेयर कर दीजिए, सभी को पता चलना चाहिए।